नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Kulwant Singh और आज आपके लिए खास पानीपत वासियों के लिए के, ले, के लिए एक डिबेट लेकर आए हैं। डिबेट एजुकेशन को लेकर है, एडमिशन को लेकर है और क्या चल रहा है इस समय, स्टूडेंट क्या सोचते हैं, उनके परिवार वाले क्या सोचते हैं, टीचर क्या सोचती हैं, समाज सेवी क्या सोचते हैं, इसी को लेकर एक पूरा पैनल जो है इस समय आप लाइव देख रहे हैं और ये लाइव पानीपत से किया जा रहा है और आप लोगों के लिए है और घर बैठे आप इसको लाइव देख रहे हैं और आप लोगों के कमेंट जो है वो हमें ज़रूर बताएं। उस इस लाइव को करने का एक ही मकसद हमारा ये है क्योंकि नया सेशन स्टार्ट हो रहा है और नए सेशन में बच्चा कहाँ किस स्कूल में एडमिशन ले रहा है, बच्चा क्या चाह रहा है। आमतौर पर क्या होता है कि माँ बाप बच्चे के ऊपर थोपते हैं कि आपको इसी स्कूल में, फलाने स्कूल में जाना है क्योंकि वहाँ मेरी जान पहचान है या मेरी फ़ीस कम है या वह स्कूल में कुछ ऐसा सिस्टम है वहाँ पे जाना है, लेकिन बच्चे का दिमाग कुछ और है। इसी को लेकर हमने एक पैनल जो है बुलाया है। हमारे साथ माँ बेटी भी हैं, बेटी क्या सोचती हैं, उनकी मदर क्या सोचती हैं, हमारे साथ एक स्कूल की प्रिंसिपल भी रहेंगी और हमारे साथ एक समाज सेवी भी रहेंगे। पूरा पैनल जो है इस समय लाइव है और इस लाइव सेशन के जरिए इनसे बातचीत करने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले आ, मेरे साथ एक गुड़िया बैठी है, अनवी सिंगला नाम है इसका। अनवी से ही बातचीत करते हैं क्योंकि डिबेट हमने छोटी रखनी है, आप लोगों को समझ आ जाए इसी को लेकर छोटी डिबेट रखेंगे और सीधा जो है टू द पॉइंट पे जाएंगे। इंट्रोडक्शन भी इनसे लेंगे, कौन है ये। अनवी से बात करते हैं। अनवी, क्या हैं आप, क्या करती हैं?
My name is Anvi Shingla. I am in the Millennium School, Panipat, currently studying in 10th.
अच्छा अनवी, मुद्दे की बात पे आते हैं। क्योंकि यंगस्टर हैं आप, टेंथ क्लास में हैं, क्या आपके दिमाग में, क्योंकि पुराने ज़माने में कोई सरकारी स्कूल में पढ़ा है, कोई कोई और स्कूल में पढ़ा है, एजुकेशन को लेकर बात चल रही है, आपके दिमाग में क्या चल रहा है कि एजुकेशन इंडिया में अच्छी है, इंडिया से बाहर अच्छी है, टेंथ के बाद आप क्या करना चाहेंगे, जो बच्चे देख रहे हैं आपको उन बच्चों को क्या कहना चाहेंगे आप, टू द पॉइंट बात करें।
मेरे अकॉर्डिंग मैं यही कहना चाहूँगी कि जैसे पुराने ख़यालात जो थे कि आपको उसी स्कूल में रहना है जिसमें आप थे या जिसमें जान पहचान है पेरेंट्स की, ऐसा अब नहीं है। अब के टाइम पे बच्चा डायरेक्ट अपना एक्सपोजर देखता है, उसको एक्सपोजर कहाँ अच्छा मिल रहा है, वो अपना कैलिबर अच्छे से बाहर कहाँ पे ला सकता है। And as a student of tenth class मेरे को भी अपनी स्ट्रीम चूज़ करनी है। सो इट्स लाइक आप ज़्यादा से ज़्यादा ट्वेल्थ तक पानीपत में रह सकते हो, उसके बाद there is no scope in Panipat. You have to go out somewhere, whether be Delhi, Mumbai, South India और out of India too. So it depends कि uh, आप वो वो चीज़ अफोर्ड कर सकते हो या नहीं। Are you capable enough of living alone and do you have the calibre to study hard and give your life to like get consumed, also uh, manage it along with your other life aspects. It all depends.
अभी टेंथ क्लास में आप, अभी तक की एजुकेशन का क्या सिस्टम रहा आपका, और आप सोचते हैं कि मतलब अब जो है कि मेरे को पढ़ाई के लिए बाहर जाना पड़ेगा, विदेश में जाना पड़ेगा, या कुछ ऐसी फैसिलिटियाँ जो विदेश की फैसिलिटियाँ वो अपने इंडिया में आई हैं, क्या सोचते हैं इस चीज़ को?
बहुत फ़र्क पड़ा है। There has been a lot of improvement कि इंडिया में भी बहुत इम्प्रोविजन्स हुए हैं, but still the level has not been up to the mark as foreign studies and it needs to be improved.
Aarti Singla ji हमारे साथ हैं, उनसे बातचीत करते हैं। ये मदर हैं और लायंस क्लब यूथ की आप क्या हैं, आप डायरेक्टर हैं।
डायरेक्टर है और मैं सबको रोशनी फाउंडेशन की इस समय प्रेसिडेंट हूँ।
अच्छा, आपने अपनी बेटी की डिबेट सुनी, बातचीत सुनी, और ऐसी जो बात है वो हर बच्चे के मन में है, अपने माँ बाप से अलग होकर वो करना चाह रहे हैं। बच्चे की एज ए मदर भी बात करें और एज ए सामाजिक संस्था के बारे में बात करें, क्या कितना इत्तेफाक रखते हैं इन बात?
देखो, व्हाट आई थिंक इज़, पहली बात तो मेरी बेटी गलत नहीं है, ठीक है, बट फिर भी मैं उसको कहीं ना कहीं ये बात समझाती हूँ कि Anvi, this is not like कि आपको बाहर जाकर ही मिलेगा, दैट इज़ नॉट, एक वो डिपेंड करता है कि आपके बच्चे में कितना कैलिबर है लेने का और कितना कैलिबर है वो टीचर्स यहाँ पर कितना आपको समझाती हैं, करती हैं और आप कितना लेते हो। क्योंकि एज मतलब मैं भी एक कभी स्टडीज़ करी है मैंने, तो मुझे भी हमेशा ये चीज़ ही रही है, मैं इसको हमेशा यही समझाती हूँ कि अनवी ऐसा नहीं है, लेकिन बट फिर एट द लास्ट मैं ये कहूँगी अगर इसको कुछ करना है, बाहर जाना है, एंड देन शी विल, मतलब I am with her totally. But फिर भी मैं इसको हमेशा ये समझाती हूँ कि Anvi, you have to see कि what is right, what is wrong, and you have to see all that, that is so necessary this time. और यही टाइम है आपका आगे आपको कैरी करेगा कि अब आप टेंथ में हो, इलेवेंथ ट्वेल्थ में आपको क्या करना है, बाहर जाना है, नहीं जाना है, क्या करना है, क्योंकि एटलीस्ट मतलब वी वांट कि आफ्टर ट्वेल्थ तो शी हैज़ टू गो, मतलब आई नो दैट, बट फिर भी I am not prepared, I don't tell her कि आई एम प्रिपेयर्ड और नॉट, बट फिर भी मैं ये बात बोलूँगी बच्चे को तो थोड़ा सा फर्दर स्टडीज़ के लिए आगे मूव करना ही पड़ेगा।
हाँ, आप क्या सोचती हैं? मतलब अभी Panipat की बात करें, Panipat से हम लोग डिबेट कर रहे हैं, Panipat में भी प्लस टू तक या ग्रेजुएशन तक वो सिस्टम है नहीं कि अपने बच्चे को हम लोग हाई स्टडी के लिए।
नहीं नहीं नहीं, प्लस टू तक यहाँ है। मैं इस चीज़ से एग्री करती हूँ कि प्लस टू तक मेरा बच्चा शी कैन स्टडी हेयर, मतलब काफ़ी मुझे मेरे जो फ्रेंड्स एंड ऑल हैं उन सब ने मुझे बहुत गाइड किया कि आप डमी करा लीजिए और आप दिल्ली या कोटा में ऐसे ऐसे स्टडी कराइए, बट मैं सीरियसली मतलब मैं एग्री नहीं करती। अब जैसे कोचिंग है या कोई क्लासेस है तो मतलब ठीक है, she can get that and she can मतलब डू दैट ऑल्सो, कि ऐसा नहीं है कि आपको आफ्टर टेंथ ही बाहर जाना है, दैट इज़ नॉट नेसेसरी। तो मैं ऐसे ही सोचूंगी कि आप मतलब अप टू ट्वेल्थ उसको यहीं करना चाहिए।
आरती सिंगला जी हमारे साथ हैं, सामाजिक संस्था से जुड़ी हुई हमारे साथ अर्चना सोनिया, डॉक्टर सोनी जो हैं उनकी वाइफ हैं और कई समाज सेवी संस्थाओं के साथ जुड़ी हुई हैं, उनसे भी बातचीत करते हैं। अभी आप माँ बेटी की बातचीत सुन रहे थे, समाज में भी आप रहते हैं, एज ए मदर भी आप कितना इत्तेफाक रखते हैं ऐसी चीज़ों से भी, माँ बेटी आप डिबेट में कितना इत्तेफाक रख रही हैं और क्या होना चाहिए असल में?
नहीं, मैं <clears throat> एज ए अगर मदर अगर मैं बात करूँ तो मैं भी एक प्राउड मदर हूँ, दो बच्चों की मैं माँ हूँ और मैं बिल्कुल इस बात से सहमत हूँ कि ट्वेल्व प्लस टू तक तो पानी के पानीपत के अंदर जो है वो इस इतनी क्वालिटी की एजुकेशन तो है। उसके बाद जो है कि सच में फिर आ, मेरे बच्चों ने खुद ने, अगर मैं अपने बच्चों की बात करूँ तो मेरे बच्चों ने एक जो है ट्वेल्थ तक यहाँ से पानीपत से करके, और लेकिन जो कोचिंग है आगे जो उन्होंने जिस फील्ड में कंपटीशन के लिए उन्होंने जाना है, तो जो मेरा बच्चा डिज़र्व करता था एज ए मदर, मैंने भी इस चीज़ को महसूस किया है कि वो पानीपत में नहीं अवेलेबल था। मैं खुद अपने बच्चे को जो है वीकेंड पे मैंने दिल्ली के अंदर क्लासेस ज्वाइन कराई और मैंने दो साल इलेवेंथ और ट्वेल्थ में वीकेंड पे दिल्ली खुद मैं अपने बच्चे को लेके जाती थी और लेकर आती थी और वहाँ से ही उन्होंने जो है अपने ही मतलब हमें प्राउड मदर कि अपने बलबूते पे जो है बहुत ही प्रेस्टिजियस यूनिवर्सिटीज़ जो है इंडिया की, वहाँ पे एडमिशन लिया। तो ये जो बिल्कुल हर मदर एक ऐसे दर्द से गुजरती है बिल्कुल, और मुझे ये लगता है कि जहाँ तक इन बातों को भी पाँच छः साल हो चुका है, मेरा बेटा अब डॉक्टर कर चुका है और मेरे बेटे ने काफ़ी यहाँ का एक प्रेस्टिजियस स्कूल है वहाँ से अपना करके, और लेकिन अब सुधार है पहले से। अब पानीपत का स्वरूप बदल रहा है, मेरे देखते देखते जो है चीज़ें बहुत तेज़ी से बदल रही हैं हर चीज़ के अंदर। और मुझे ये लगता है कि जो लोग इस दिशा में काम कर रहे हैं समाज में, हमें जो है उनको उनके साथ
कितना कितना फ़र्क मानते हैं अभी, क्योंकि आप बात कर रहे हैं कि पाँच चार सालों से फ़र्क आया है।
मैं देखिए, मैं अगर बताऊँ, मुझे ना बाईस साल हो गए हैं पानीपत में आए हुए। मैं 2002 में मैं आई थी और मेरे देखते देखते पानीपत आज जो जहाँ मैं रहती हूँ मॉडल टाउन में, तो वो पानीपत जो है वो दिल्ली का कनॉट प्लेस जैसा मुझे फील आता है। <laughs> इतनी प्रोग्रेस हुई है।
चलिए, अर्चना सुनने के बाद, हाँ जी, आपने बात रखें, पूरी करें।
और जी जी तो शिक्षा में भी बेहतर बदलाव हुए हैं और आगे भी होंगे। और बाकी जो है।
रितु दिलबागी जी हैं, डीएवी थर्मल से प्रिंसिपल हैं और कई मुद्दों पे आप इनको देखते भी रहते हो, बातचीत इन्हीं से करते हैं। मैम, डिबेट सुन रहे हैं आप, आप क्या आप बताएंगे, कहेंगे?
पहले तो मैं अंजलि जी की बात से बिल्कुल सहमत हूँ। पेरेंटिंग आज के ज़माने में टफेस्ट चैलेंज है। अपने बच्चे के लिए बेटर हर माँ बाप चाहता है। अवनी अन्वी अन्वी हाँ बहुत प्यारी बच्ची है, आज हिंदी का एग्ज़ाम देकर आई है और फिर भी हमारे बीच बैठी है।
Anvi.
तो my best wishes for her mathematics exam और for twenty first.
Thank you so much.
जो 14 इयर्स ऑफ लाइफ है, चार साल का बच्चा और सतारह साल का बच्चा जब ग्रेड ट्वेल्थ से पास आउट होगा, बहुत क्रूशियल फाउंडेशन ईयर्स होते हैं एक बच्चे के। एवेन्यूज़ पानीपत में नो डाउट बहुत अच्छे हैं। मुझे आपको ऑप्शन नहीं मिली भगवान से कि हमने इस माँ बाप के घर जन्म लेना है। मुझे आपको ये ऑप्शन मिली कि हमने कहाँ जॉब करनी है, कहाँ रहना है। हम आज अगर पानीपत में रह रहे हैं तो ये हमारी चॉइस है। हम जहाँ रह रहे हैं हमारे बच्चे भी वहीं बड़े होंगे। पानीपत में बहुत अच्छी ऑप्शंस हैं, देखने की बारी पेरेंट्स की है। पेरेंट्स से मेरा रिक्वेस्ट है कि वो इस चीज़ को ध्यान में रखें कि मेरे बच्चे को खाली सीबीएसई की पासिंग मार्कशीट नहीं चाहिए। अगर मेरे बच्चे को लाइफ में सक्सेस होना है तो उसे वैल्यूज़ चाहिए, values in terms of wisdom. उस अभी अंजलि जी बहुत अच्छे से बोल रही थी कि जो भी मेरी बच्ची का डिसीज़न होगा मैं उसके साथ हूँ। वो नॉन अटेंडिंग लेना चाहती है, वो कोटा जाना चाहती है, वो पानीपत पढ़ना चाहती है, मैं स्ट्रांगली अपनी बच्ची के साथ हूँ। तो मैं उनकी परवरिश को सल्यूट करती हूँ जिन्होंने उसको वो वैल्यूज़ दी कि वो बच्ची विजडम से ये डिसीज़न ले पाएगी कि उसके लिए क्या अच्छा है।
बहुत अच्छा, दूसरी बात कि अभी जैसे मैं जिक्र कर भी रहा था, अभी ये गुड़िया भी जिक्र कर रही थी कि मेरी जान पहचान है फलाने स्कूल में, तो मैं बच्ची को वहाँ पे दाखिल करा दूँ। अभी पेरेंट्स को, क्योंकि धड़ाधड़ स्कूल खुल रहे हैं, गली गली में स्कूल हो गए हैं, जैसे पहले एस खुलती थी ऐसे स्कूल खुलने लग गए। आपको क्या लगता है कि मैंने अगर अपना बच्चा जो है किसी स्कूल में एडमिट करवाना है, एडमिशन उसका करना है, मेरे को किन चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा, मेरे बच्चे का फ्यूचर कहाँ सेफ है?
देखिए, आप अपना बच्चा तीन साल का बच्चा एक स्कूल को देंगे, स्कूल सतारह साल का बच्चा आपको वापस करेगा। स्कूल एजुकेशन चौदह साल एक स्कूल में बच्चे ने बिताए। पहले तो आप उस स्कूल का ये देखिए क्या मेरा बच्चे को क्या एनवायरनमेंट मिल रहा है उस स्कूल में।
हम्म
नंबर टू, क्या वहाँ की फैकल्टी कितनी कॉम्पिटेंट है, कितनी वो स्किल बेस्ड है, या जो आज आपने बच्चे को एडमिशन करवाया जो चौदह साल बाद समाज का स्वरूप क्या होगा, क्या जॉब के एवेन्यूज़ होंगे, क्या वो फैकल्टी वहाँ का स्टाफ कॉम्पिटेंट है, क्या उनकी रेगुलर ट्रेनिंग्स होती हैं इस चीज़ को लेकर कि आज के आज अगर अपनी टेंथ में है, जब ट्वेल्थ पास आउट होगी दो साल बाद सोसाइटी की डिमांड क्या होगी, प्रोफेशन किस रुख में जाएंगे, इंजीनियरिंग की तरफ जाएंगे, बैंकिंग की तरफ जाएंगे या किस फील्ड में जाएंगे, क्या मेरे बच्चे को वो सारी चीज़ों में नर्चरिंग हो रही है। लेकिन मैं फिर अपनी बात पे वापस आती हूँ, marksheet of grade twelve is one aspect. हमारे बच्चे की होलिस्टिक डेवलपमेंट कितनी हुई है, मेरे बच्चे को एक्सपोजर कितना मिला है, उसको एनवायरनमेंट के लिए सेंसिटिविटी कितनी आई है, वो ह्यूमन लाइफ की कितनी रिस्पेक्ट करना सीखा है, वो रियल एजुकेशन है।
हम्म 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 हम्म
सीबीएसई की मार्कशीट रियल एजुकेशन नहीं है।
हम्म
आप अपने बच्चे में इन्वेस्ट कीजिए और हर स्कूल, मैं अभी अवनी की डिस्कशन अनवी की डिस्कशन सुन रही थी, she was saying कि फ्री एजुकेशन भी अच्छे स्कूलों को देनी चाहिए। डेफिनेटली हरियाणा Panipat हरियाणा में सिचुएटेड है। As per Haryana government instructions every school 25% of the seats free education देता है अंडर 134 ए। मेरा पेरेंट्स को एक अपील है कि आज 200 रुपये या 2000 रुपये बचाकर कल को मेरे बच्चे को 20,000 रुपये की नौकरी मिली या आज 200 रुपये लगाकर मेरे बच्चे को एक करोड़ का पैकेज मिला, डिसीजन पेरेंट्स का है।
पेरेंट्स तो ये यही सोचता है ना कि मतलब फ्यूचर, आपने फ्यूचर की बात कर दी, एक करोड़ पैकेज वाली बात कर दी, लेकिन अभी वर्तमान की बात करें।
अभी वर्तमान में वर्तमान में वो ये देखें कि अगर मैं दो हज़ार रुपये फ़ीस दे रहा हूँ या दस हज़ार रुपये फ़ीस दे रहा हूँ या छः हज़ार रुपये फ़ीस दे रहा हूँ, उस छः हज़ार रुपये के बदले में और दो हज़ार के बदले में मेरे बच्चे को मिल क्या रहा है स्कूल में, वहाँ की फैकल्टी कैसी है, मेरे बच्चे को सेफ एंड सिक्योर एनवायरनमेंट मिल रहा है या मेरा बच्चा बाहर सड़क से अपनी बस में बैठ रहा है या मेरे बच्चे की बस कैंपस के अंदर पार्क हो रही है, मेरे बच्चे को क्या फैसिलिटीज़ मिल रही हैं, मेरे बच्चे को सेफ्टी क्या मिल रही है, मेरे बच्चे को पढ़ाने वाला टीचर खुद कितना कॉम्पिटेंट है, उस टीचर की कितनी ट्रेनिंग रेगुलर्स हो रही हैं कि उसको नए करिकुलम, नई एनईपी गाइडलाइंस, नए आने वाले टाइम की skill education, CBSE is hundred percent focusing on skill education.
हम्म हम्म। मतलब आप ये कह रहे हैं कि जो दुकान है।
हर बच्चा डॉक्टर, इंजीनियर या बिजनेसमैन बनने के लिए नहीं बना। There are multiple avenues available her field में। कोई बच्चा अगर राइटर अच्छा है, आप मीडिया से बिलोंग करते हैं, स्क्रिप्ट लिखने का काम आपके पास पूरी टीम है। हमने अभी आ, अपने स्कूल में एक लिटरेचर कॉन्क्लेव किया था, हमने आ, हर फील्ड से उन पब्लिक पर्सनालिटीज़ को बुलाया, मीडिया से हमारे पास पर्सनस आए, हमारे पास थिएटर से डायरेक्टर आए, एक दिल्ली यूनिवर्सिटी कॉलेज के एक लेक्चरर आए जो पोइट्री लिखते हैं।
हम्म हम्म।
मैम हमारे पास बैठी हैं, she is entrepreneur. तो ज़रूरी नहीं है कि इंजीनियर और डॉक्टर बनना ही एक बच्चे के लिए प्रोफेशन बचा है।
हम्म हम्म हम्म।
जिस भी फील्ड में बच्चा एक्सेल करना चाहता है, क्या उस स्कूल की फैकल्टी कॉम्पिटेंट है कि उस बच्चे में जो इनर टैलेंट है, मेरा बच्चा मेरा बच्चा अगर वो ये चाहता है कि नहीं मुझे तो लिटरेचर पढ़ना है और पापा ये कहे ना पुत्र मैंने तो इतना बड़ा हॉस्पिटल खोल रखा है, तू तो डॉक्टरी कर, मेरा हॉस्पिटल कौन संभालेगा, तो द, द, ऐसा नहीं होना चाहिए।
चाहे उसको धक्के मारने पड़े।
थ्री इडियट्स में हमने देखा वो जो प्रिंसिपल थे उनका बेटा लिटरेचर पढ़ना चाहता था, और बेटी डॉक्टर बन गई। तो ऐसा नहीं कि लड़का है तो इंजीनियर बनेगा, लड़की है तो डॉक्टर बनेगी। हमें उस सोच से बाहर आना है।
डिसिप्लिन एक बहुत बड़ी चीज़ है। एक बच्चा जो सुबह स्कूल में उसकी मदर तैयार करके भेजती है उसको अच्छी तरह से, जब वो बच्चा घर पे आता है उसकी शर्ट बाहर है या फेस काला हुआ है, बच्चा कैसे हो रहा है। एक तो मैंने ये चीज़ देखी कि स्कूलों में ये चीज़ें नहीं देखी जा रही, सिर्फ बच्चे के ऊपर दबाव है भी आपने पढ़ना है, आपने अच्छे मार्क्स करने हैं और कुछ नहीं है। थ्योरी जो है, थ्योरी के ऊपर सही ढंग से वर्क नहीं हो पा रहा। और दूसरा एटमॉस्फेयर की जो बात चल रही है, स्कूल में एटमॉस्फेयर कैसा है, आप कितना इत्तेफाक रखती हैं टीचर की बात पे?
मैं इससे ये कहना चाहूँगी कि ये वैरी करता है स्कूल टू स्कूल एंड बच्चा टू बच्चा ऑल्सो, क्योंकि कई स्कूल्स ऐसे हैं जो इस चीज़ पर ध्यान नहीं देंगे। उनका जो आप जैसे कह रहे हो कि सिर्फ प्रेशर है, थ्योरी है, कुछ होंगे कि ठीक है भाई they are getting a game spirit daily, वो इंजॉय भी कर रहे हैं and like there is a stability and also it depends student to student as well. अगर एक बच्चा है कि उसको पढ़ाई से मतलब ही नहीं है, ऑल ही वांट्स इज़ ठीक है बंक करके and I am going and I am playing and that all thing, और एक कोई है कि ठीक है नहीं गेम्स पीरियड में भी बैठ के पढ़ना है। So it varies from student to student and school to school as well.
अ, अभी अ, जो स्कूल्स की बात कर रहे हैं, जब आपने अपने बच्चे को स्कूल्स में जब सौंपा था, स्कूल्स में क्या चीज़ें देखी थी स्कूल्स में, क्या होना चाहिए स्कूल्स में और क्या एक्सेप्ट करते थे कि मेरा बच्चा जो है क्या बन के जो है बाहर निकले?
Uh, जो मैंने सोचा था कि मेरा बच्चा क्या बनकर निकलेगा, now she is in tenth standard, जो मैंने सोचा था वो कहीं ज़्यादा ही है and she is really good and I proud of her. But मैं एक बात बताना चाहूँगी कि जब मैंने स्कूल में पहली बार डाला था, ये बहुत छोटी थी, I think she was, हाँ मतलब she was like two and half just, वैसे थ्री इयर्स का बच्चा जाता है but she was just two and half.
Pre nursery से प्री nursery.
और तब मतलब she don't eat anything, कुछ भी नहीं था। बट ना स्कूल ने, स्कूल का इंफ्रास्ट्रक्चर, स्कूल की टीचर्स, एवरीथिंग उन्होंने इतना ज़्यादा संभाला। मतलब I am sure जहाँ पे भी जिस स्कूल में भी पढ़ रही है ना, I am dead sure this is the perfect school. मतलब आई कांट से कि स्कूल में कुछ ऐसा है कि नहीं I don't want like this, कि मुझे ऐसा वाला नहीं अच्छा, ऐसा कभी भी नहीं हुआ। एवरी टाइम यही हुआ है कि स्कूल में मुझे हमेशा हर चीज़ सेटिस्फाइड मिली है। मतलब कभी भी आई डोंट फील दैट कि मुझे, कि मैंने ऐसे बोला कि मुझे ये प्रॉब्लम है या अनवी को ये इश्यूज़ है मैम, नहीं, they cleared all the things. और मतलब ऐसा कभी मैंने सोचा नहीं। अब बस स्कूल की ये बात है कि now she is in tenth standard, अब मुझे इसके लिए फर्दर देखना है कि what she has to do and she has, but she is clear about, मतलब most of the she is clear कि what she has to do further ना, तो we are too clear and we are proud parents.
अच्छा अरिता मैम, ए-, एक, एक और मैं आपसे क्वेश्चन करना चाहूँगा कि एक चीज़ जो और खलती है समाज में, स्कूलों में, बड़ी बात जो निकल कर आ रही है कि किसी के पास भी आज के समय में बहुत कम स्कूल हैं, दस परसेंट या बीस परसेंट स्कूल होंगे कि जो टीचर हैं परमानेंट टीचर नहीं उनके। और ज़ाहिर तौर पर जिसके पास परमानेंट टीचर नहीं हो, आ रहे हैं जा रहे हैं आ रहे हैं जा रहे हैं, तो बच्चों को क्या शिक्षा देगा, कि ये भी बड़ा मुद्दा है।
हाँ, देखिए, ये तो सबसे बड़ा मुद्दा है। जहाँ पर रेगुलर फैकल्टी नहीं है वो बच्चों की नीड्स को नहीं समझ पाएगी। अभी बच्चा ये बता रहा था कि बच्चा गेम्स पीरियड में जा रहा है या बंक कर रहा है, उसको खेलना अच्छा लग रहा है, तो खेलना गेम्स पीरियड में is mandatory for the child. बच्चे को टीम में खेलना बहुत सारी वैल्यूज़ देता है, बच्चे को हारना, उस सिचुएशन को हैंडल करना, this is the biggest value. लेकिन आपका जो क्वेश्चन है, मैं उस क्वेश्चन पर वापस आ रही हूँ। गेम्स पीरियड में पढ़ना is not good for any child, चाहे वो मेरिटोरियस बच्चा भी है, एकेडमिकली मेरिटोरियस है, पर उसकी physical fitness, physical health, mental wellbeing, उसके खेलना बहुत ज़रूरी है।
हम्म, हम्म।
और इन बच्चों ने वो जो दो ढाई साल में घरों में बंद रहकर खोया है, इसलिए तो मैंडेटरी है सीबीएसई की तरफ से कि one period on ground they must be play. अब now I am coming back to the point, किसी भी स्कूल की स्ट्रेंथ उसकी फैकल्टी होती है और कोई किसी भी स्कूल के अच्छे रिजल्ट्स के लिए रिस्पॉन्सिबल उसकी रेगुलर और एक्सपीरियंस्ड फैकल्टी होती है। जो फैकल्टी रेगुलर चेंज होती रहेगी, आज कोई टीचर है, दो महीने बाद कोई टीचर आ गया, ना तो टीचर बच्चे की नीड्स को समझ पाएगा, ना ही बच्चा अपने टीचर से उतना कनेक्ट हो पाएगा, उसमें कॉन्सेप्ट क्लियरेंस में दिक्कत हो जाती है, कॉन्सेप्ट नहीं बच्चे को क्लियर होते। हाँ, पर जिन स्कूलों के पास रेगुलर एक्सपीरियंस्ड और कॉम्पिटेंट फैकल्टी है, डेफिनेटली एकेडमिक रिजल्ट्स के साथ साथ वो बच्चे की ओवरऑल डेवलपमेंट के लिए भी बहुत अच्छा परफॉर्म करते हैं।
अच्छा, ये इससे हटके एक सवाल जो है वो भी जानना ही चाहते हैं पेरेंट्स। अभी जो कोरोना का लॉकडाउन का दौर चला, उसमें ऑनलाइन में हम लोग आए, बच्चे आए, हम क्या अभी ऑनलाइन के लिए तैयार हैं? इंडिया तैयार है ऑनलाइन में? जैसी रही बच्चों को मिलना चाहिए था, सिस्टम मिलना चाहिए था या उनकी टीचिंग होनी चाहिए थी, उस चीज़ के लिए अभी हम तैयार हैं कि अभी हमारे को और इंतज़ार करना पड़ेगा?
मैं प्रे करूँगी कि वो दौर लौट कर कभी भी ना आए जो आया उस टाइम में। Salute to all teaching fraternity all over the globe, मैं कहूँगी, नॉट इन इंडिया, जिन्होंने उसको कवर अप करने के लिए ऑनलाइन टीचिंग दी। लेकिन ऑनलाइन टीचिंग ना तो टीचर का सोल सेटिस्फाई होता है, ना ही बच्चे का, जो बच्चों का नहीं होता।
जो बच्चों के concept clearance live peer group में eye to eye contact with the teacher होते हैं, टीचर बच्चे की बॉडी लैंग्वेज से समझ पाता है कि मेरे बच्चे को ये कॉन्सेप्ट नहीं क्लियर हुआ, I have to ask the question from the child. वो, वो ऑनलाइन क्लास में पॉसिबल नहीं है। और ऑनलाइन क्लासेस में पेरेंट्स मजबूर थे बच्चों को लैपटॉप, मोबाइल देने के लिए, उसके बहुत साइड इफ़ेक्ट्स सोसाइटी में आए हैं।
झेल रहे हैं।
तो I pray to almighty कि ऑनलाइन का कॉन्सेप्ट हमारे इंडिया में दोबारा ना आए,
दोबारा ना आए और होना भी नहीं चाहिए।
आना भी नहीं
नहीं
हाँ, वो ये चीज़ है
चाहिए,
आना चाहिए, दोबारा ना आए, ऐसी
ना।
नहीं आना नहीं, नहीं।
सिचुएशन दोबारा ना आए। वो एक एडहॉक अरेंजमेंट था, अगर वो ना किया जाता तो बच्चे को हम आ, कुछ भी एजुकेशन ना दे पाते।
बिल्कुल, जो थोड़ी बहुत है।
Something is better than nothing
हाँ, nothing, yes yes exactly,
six hours लगातार फेस करना स्क्रीन,
ना। हाँ हाँ
yes.
माइक दीजिए,
जी।
उसमें
सिक्स आवर्स फेस करना स्क्रीन इज़ नॉट ईजी.
माइक।
बच्चों ने बहुत सफ़र किया है। और सबसे बड़ा तो ठीक है, I have two daughters, but सबसे बच्चा तो एल्डर बच्चे ने सफ़र किया है, क्योंकि this is the time they have to study further. मतलब उनको अच्छी एजुकेशन चाहिए, टीचर्स ऐसी चाहिए कि उनको फेस टू फेस अच्छा सा एजुकेशन दे सकें। सबसे ज़्यादा सफ़र तो बच्चों ने, जो एल्डर्स मैं तो बोलूँगी, क्योंकि छोटों का फिर मैं कहूँगी फिर बेटर था, दैट वाज नॉट, बल्कि छोटों ने तो आई वाज लाइक, मैं आपको बताती हूँ मेरा एक्सपीरियंस, थ्री मंथ्स तक मैं पूरा सिक्स मंथ्स तक इवन मैं उसके साथ बैठी रही, नहीं तुझे आएगा नहीं करना, आपको ऐसे नहीं करना आता, आप ऐसे करो ऐसे करो, मैं ऐसे ऐसे बोलती रही। बट मैं ना, मैं, मैं थक गई, मैंने कहा नहीं I will leave her now. और उसने इतना मुझसे अच्छा कहीं इतना अच्छा किया कि मुझे ऐसा लगा कि मतलब वाई वाज, मतलब मैं क्यों बैठी थी उसके साथ, मतलब she is doing so great. तो मुझे पता चला हाँ मेरे बच्चे में टैलेंट है, मतलब शी कैन डू एनीथिंग, मतलब। और मुझे लगता था नहीं। और बड़े बच्चे का तो आई विल से कि उस, उसने तो सफ़र किया है, मतलब जो फेस टू फेस टीचर होता है ना, वो बहुत ज़्यादा सफ़र किया है।
नहीं नहीं, वो वो वही चीज़ है ना कि बड़े बच्चा तो उसने अपना भी देखना, उसने छोटे उसका भी देखना, जो उसके भाई बहन है उनको भी देखना, बड़ा बच्चा तो पिसता रहा है इस सारे सिस्टम में।
एग्जैक्टली, बस बहुत ज़्यादा नहीं, बट टीचर्स के साथ जो इंटरेक्शन वो नहीं रहा
और इस इस इस
आई कांटेक्ट के बिना वो नहीं हो सकता।
सीरियसली। हाँ नहीं रहा, नहीं रहा।
इस इस सारे सिस्टम में आ, मैंने ये देखा क्योंकि टीचर पहले हाउस वाइफ भी है, अपने घर पे रह के उसने अपना आ, अपने परिवार का भी देखना, ठीक है, उस टाइम सारे डिमांड्स अलग सबकी अलग अलग रहती
एग्जैक्ट यस
बिल्कुल उम्मीदें,
थी, उम्मीदें कुछ और थी, और उसके बाद टीचर ने फिर दो घंटे तीन घंटे उसके बाद जो अटेंड अटेंड करना, वो सैल्यूट सैल्यूट है सर।
टीचर के लिए भी एक नया लर्निंग एक्सपीरियंस था।
यस, even even students के लिए भी।
Big salute to टीचर्स जिन्होंने गूगल मीट पर क्लासेस लेना, जूम पर क्लासेस लेना, टीचर्स ने खुद कितना सीखा, किसके लिए सीखा, अपने बच्चों के लिए। तो ये एक टीचिंग फ्रेटर्निटी के लिए बिग रिगार्ड्स हैं जिन्होंने ये नहीं सोचा कि लॉकडाउन है तो हमारे लिए भी है।
आप निकालो कोई सिस्टम, उन्होंने नहीं, हमारे लिए बच्चा इम्पोर्टेंट है। ऑल ओवर द ग्लोब सभी टीचर्स ने अपने बच्चों के लिए सीखा, उनको कनेक्ट किया, लेकिन हर चीज़ के प्रोज एंड कॉन्स होते हैं। बच्चों के हाथों से पेरेंट्स मोबाइल अब ले नहीं पा रहे हैं, ये पेरेंट्स की लिमिटेशंस हैं। लेकिन मेरी रिक्वेस्ट है कि धीरे धीरे कोशिश करें, टाइम फिक्स करें, टाइम फिक्स करें कि आपको इतनी आवर्स के लिए मिलेगा, कुछ साइट्स को ब्लॉक करें, उसके जो नेगेटिव इम्पैक्ट्स हैं वो शायद बहुत भयंकर हैं, हम यहाँ पर उनको शेयर डिस्कस नहीं कर सकते हैं।
नहीं कर सकते हैं।
हाँ जी।
मैम लास्ट क्वेश्चन ही लेंगे आपसे क्योंकि टाइम थोड़ा है हमारे पास।
जी।
पूरी डिस्कशन आपने सुनी, मैम की बातों से कितना इत्तेफाक रखते हैं? और दूसरी बड़ी बात कि अब चलो आपके बच्चे तो बड़े हो गए हैं, आपके और भी परिवार के बच्चे हैं जो अभी पैदा ही हुए हैं, उन माँ बाप को क्या सलाह देंगे कि आप बच्चे को स्कूल में किस स्कूल में छोड़ रही हैं, स्कूल का क्या देखना पड़ेगा, हिसाब किताब कैसा होना चाहिए और मेरा बच्चा कहाँ पे आपका बच्चा सेफ होगा, किन चीज़ों का आपको ध्यान रखना पड़ेगा?
देखिए सर, मैं अभी मैम आपने बताया कि तीन साल की उम्र में आजकल बच्चों को जो है वो प्ले वे में डाल देते हैं, लेकिन जो लेटेस्ट मेरे पास जो इंफॉर्मेशन है मेट्रोज़ के अंदर, वहाँ पे अब ये उम्र घट के डेढ़ साल हो गई। तो सबसे पहले तो यहाँ से हम बात शुरू करते हैं कि वो जो डेढ़ साल का बच्चा है कितना गीली मिट्टी है, और आपने अपनी गीली मिट्टी को कौन से कैसे कुम्हार के हाथ में दिया है। आपसे अच्छा कुम्हार दुनिया का कोई कुम्हार नहीं हो सकता। सबसे पहले तो मैं इस चीज़ के, सॉरी, तीन साल से पहले अपनी इतनी गीली मिट्टी को अपने साथ ही रखिए। एक ये, हाँ, मैंने ये बहुत,
नहीं, अब सीबीएसई ने चेंज कर दिया मैम। सीबीएसई के अकॉर्डिंग हम अर्लीस्ट फोर इयर्स के बच्चे को स्कूल भेज सकते
वाओ दैट्स इट, सॉरी मैं मैं एक्चुअली डाटा से लेटेस्ट उससे नहीं हूँ और थैंक यू, लेकिन ये मैंने फील किया, मुझे बड़ा एक दर्द सा हुआ कि क्योंकि पेरेंट्स भी मजबूर हैं, वर्किंग हैं, you know nuclear families हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं, you know, तो लेकिन सबसे जो इम्पोर्टेंट है इस चीज़ में, ये तो ये चीज़ मुद्दा है कि हम फेस कर रहे हैं इस चीज़ को।
हैं। हाँ जी, हाँ जी, हाँ, working.
अब बात करते हैं कि ज़रूरत क्या है। ज़रूरत सबसे ज़्यादा है कि आप पेरेंट्स अपने बच्चे के साथ एक टाइम इन्वेस्ट करिए,
Hmm, give them your time.
Gift time, ये सबसे बिगेस्ट रिवार्ड है उनको उनकी ज़िंदगी का। अगर तीन साल तक आपके बच्चे को आपका साथ मिल जाता है तो मैं कहती हूँ ये वो माएँ जो कोरोना के टाइम माएँ बनी, वो उनके बच्चे बड़े भागशाली थे कि उनकी माँ उनके साथ थी। <laughs> आँखों में उनका बच्चा देखते देखते ढाई से तीन साल का हो गया, पता भी नहीं चला। तो वही वाली बात है, मैं मैम के बात से बिल्कुल एग्री करती हूँ कि बहुत खूबसूरत हम एक युग में रह रहे हैं जहाँ पे टेक्नोलॉजी का अब कितना और किस हद तक यूज़ करना चाहिए ये हमारे ऊपर डिपेंड करता है। उसके फ़ायदे भी हैं, नुकसान भी है। कोरोना में तो हमने सबने देखा ही, ऑनलाइन के वही है कि फ़ायदे भी है और नुकसान भी है। वही फिर घूम फिर के बात वही आती है कि ये डिपेंड करता है कि आप क्या चाहते हैं उसके। तो हमें बैलेंस चाहिए लाइफ के अंदर। हेल्थ जो सबसे ज़्यादा गिरी है इस वक्त, आँखों की हेल्थ। पेरेंट्स को पता ही नहीं, सच में मैं आपको अपने ही देखी हुई और सच बता रही हूँ, ये बहुत प्यारा सुंदर सा बच्चा, कोई चश्मा नहीं उसके, और देखो मदर की इग्नोरेंस कि बच्चा रजाई में रातों को डेढ़ डेढ़ एक एक बजे मोबाइल लेके वो अंदर अंधेरे में खेल रहा है और मदर को पता ही नहीं। एकदम से ढाई, देखो कोई भी चीज़ बॉडी में तो एकदम से आती नहीं है, माँ ही कोई नहीं पता।
बिल्कुल।
बच्चा तो मैं कहती हूँ बच्चा है, माँ आजकल बच्चों के बच्चे हो रहे हैं। तो जब जब तक उनको पता चला कि बच्चे को कुछ सिम्टम्स एकदम से, जब तक वही है ना कि जब तक एक तेज़ी से नहीं दिखते तो हम जागते नहीं तब तक, तो जब तक वो माँ जागी तब तक साढ़े पाँच छः नंबर का चश्मा बच्चे की आंख पे चढ़ चुका है। तो इग्नोरेंस, सबसे पहले तो अपना टाइम इन्वेस्ट करिए, वही बचपना दीजिए। मुझे याद है हमारे भी बच्चे हैं, आपके भी बच्चे हैं, आपको याद होगा और मुझे भी याद है कि बेशक हम न्यूक्लियर फैमिली में रहे, मेरे हस्बैंड को पढ़ाई के लिए बाहर जाना पड़ा, लेकिन जब उस बच्चे को एक ज़रूरत थी तो हम उसके साथ बैट बॉल भी खेले, हम उसके साथ कबड्डी भी खेले, हम उसके साथ में कुश्ती भी खेले, हमने उसको अपना साथ दिया उस वक्त जब उसको ज़रूरत थी, वो एक टाइम इन्वेस्ट किया। तो यही चाहिए। आप एक बार बचपना तीन साल तक अपना बहुत खूबसूरत दे दीजिए, वो जो संस्कार बच्चे के मन में पड़ जाते हैं फिर वो बाद में।
जी बिल्कुल बिल्कुल। हाँ।
Thank you very much.
डिबेट ख़त्म करता हूँ, लेकिन बात फिर वही है कि नींव मजबूत होगी तो बिल्डिंग मजबूत होगी। इसी पैनल डिस्कशन में हम लोगों ने ये समझने की कोशिश की है और आगे भी ऐसी जो डिस्कशन है वो चलती रहेगी, लेकिन इसका कंक्लूजन जो है, इसका पूरा का पूरा सिस्टम आप लोगों ने देखना है तो ऐसे ही सामाजिक संस्थाएं या
Main ये है कि जो है योग्यता पे ध्यान देना, स्किल्स।
जी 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 तो ऐसे ही और जो लोग हैं हमारे साथ 26 तारीख को जुड़ने वाले हैं। 26 मार्च को आप ना भूलें, 26 मार्च को सुबह 10 बजे से लेकर शाम 7 बजे तक एडमिशन एजुकेशन फेयर जो है हम लोग लगाने जा रहे हैं। उसमें ऐसे ऐसे जो है लोग भी आएंगे, टीचर्स भी आएंगे, समाज सेवी संस्थाएं भी आएंगे, हो सका तो हम उन माओ को भी बुलाएंगे, उन बच्चों को भी बुलाएंगे जो आपको बता सकें, थोड़ा सा बत, ये बता सकें कि क्या होना चाहिए आगे फ्यूचर में, क्या होना चाहिए, आपको एजुकेट कर सकें। हालांकि आजकल तो हर कोई एजुकेट है, लेकिन मेले क्या लगाने का मकसद हमारा ये है कि इस मेले में आएँ, बच्चों को भी लेकर आएँ, फ्री एंट्री है इस मेले में, और आप लोग समझने की कोशिश करें कि आपके बच्चे के लिए कौन सा स्कूल अच्छा है, किस स्कूल में क्या फैसिलिटी है और क्या सोच के आपने अपने बच्चे को उनके हाथों में देना है। अगर ये डिबेट आपको पसंद आई है तो इसे शेयर जरूर करें और याद रखिए 26 मार्च होटल हाइव में 10 बजे से लेकर शाम 7 बजे।